हेलो एवरीवन, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज, आज की इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों हम ये माइडिया कंपनी का आरओ है, इसको दोस्तों फुल सर्विस करेंगे, इसके सारे फ़िल्टर चेंज करेंगे। पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये किस तरीके से आरओ लगा हुआ है। ये देखिए दोस्तों, स्पेस की थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी, इसलिए दोस्तों यहाँ पे आरओ इंस्टॉल किया था। ये देखिए, आप भी देख सकते हो किस तरीके से इंस्टॉल हुआ है। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से जंगले पे फिट करा है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए आपको मैं पीछे से दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, पीछे से एक ऐसी पत्ती लगा के और अच्छे से स्क्रू टाइट कर दिया है। नहीं तो दोस्तों किस तरीके से बन रहा है और आगे से देखने में भी दोस्तों काफ़ी अच्छा लगता है। तो दोस्तों आप भी इस जुगाड़ से आप अपना आरओ इंस्टॉल कर सकते हो अगर स्पेस की प्रॉब्लम है तो। तो दोस्तों बात करते हैं, सबसे पहले दोस्तों मैं इस आरओ को ओपन कर लेता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे ओपन करना है। ये देखिए, आप पूरा टैंक ओपन कर लीजिए पहले, ऊपर से कैप लॉक निकलता है इसका। तो दोस्तों इसकी मैं फ्रंट से खुलता है ये, ये मैंने इस तरीके से खोल लिया है। इसके नीचे दो स्क्रू रहते हैं। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी आसानी से निकल जाएगा और आपके यहाँ पे इंस्टॉल हुए हुए पे ही आपको आरओ नीचे उतारना नहीं पड़ेगा, आप इसके फ़िल्टर चेंज कर सकते हो। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने फ़िल्टर निकाल लिए हैं, काफ़ी मिट्टी आ रहा है फ़िल्टरों में और दो से ढाई साल फ़िल्टर चल गया है। टीडीएस भी दोस्तों ज़्यादा आ रहा था यहाँ पे। तो दोस्तों इसके सारे फ़िल्टर चेंज निकाल लिए हैं मैंने। तो दोस्तों इसका मेम्ब्रेन भी निकाल लिया है इस तरीके से। तो दोस्तों मैं आपको ये देखिए, ये दोस्तों मैं बाहर वाला फ़िल्टर है, ये खुल रहा नहीं है। तो आपको एक ट्रिक बताता हूँ इसके लिए खोलने के लिए क्या करना है आपको। दोस्तों जो हमारा आउट वाला पाइप रहता है उसमें दोस्तों अपना पेचकस लगाना है और इस तरीके से आपको खोलना है, बड़े ही आसानी से खुल जाएगा। क्योंकि दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, इसके अंदर हमारा रबड़ चिपक जाती है तो ये खुलता नहीं है। ये देखिए, ये भी फ़िल्टर मिट्टी में होने निकला है। ये देखिए दोस्तों, मेम्ब्रेन हाउसिंग है, आपको इस तरीके से मेम्ब्रेन फिट करना है। अभी मेम्ब्रेन बाहर निकला है तो इसको मैं थोड़ा सा अंदर पुश करता हूँ तो ये देखिए पूरा अंदर फिट हो जाएगा। अब दोस्तों प्रॉपर इसमें मेम्ब्रेन बैठ गया है। इस तरीके से आप दोस्तों इसका कैप अच्छे से टाइट करना है जिससे कि लीकेज की प्रॉब्लम नहीं आए। इसके बाद दोस्तों मैं प्री फिल्टर डाल सेट करता हूँ इसमें। ये देखिए दोस्तों, मैंने हाउसिंग में प्री फिल्टर डाला है और इसके दोस्तों बीच में सेंटर पे रखना है इस तरीके से और आपको टाइट कर देना है। ये देखिए अच्छे से आपको ग्रुप मिलाना है, क्योंकि दोस्तों फ़िल्टर कभी साइड हो जाता है तो फ़िल्टर लगाने का कोई फ़ायदा नहीं रहता और सारा मिट्टी का पानी अंदर फ़िल्टरों में चला जाता है। ये देखिए इस तरीके से आपको ये टाइट कर देना है। दोस्तों ज़्यादा टाइट नहीं करना है, क्योंकि ज़्यादा टाइट करते हैं तो दोस्तों रबड़ ख़राब हो जाता है, इसका रबड़ कटने का चांस ज़्यादा रहता है। फिर इस तरीके से दोस्तों मैं टेफ्लॉन लगाना बताता हूँ आपको। इस तरीके से आपको टेफ्लॉन लगाना है उल्टा पकड़ के, आप काफ़ी फास्ट लगा पाओगे टेफ्लॉन को।
ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से दोस्तों मैं आपको इसमें एल्बो फिट कर देता हूँ। फिर दोस्तों इसके बाद मैं दिखाता हूँ आपको कार्बन सेडिमेंट फ़िल्टर निकालता हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये भी क्रूज कंपनी का कार्बन सेडिमेंट फ़िल्टर लगा रहा हूँ और मेम्ब्रेन भी दोस्तों मैंने क्रूज कंपनी का ही लगाया था। काफ़ी हाई टीडीएस तक मेम्ब्रेन काम करता है, पच्चीस सौ टी डी एस तक दोस्तों आराम से काम करता है क्रूज का अस्सी जी पी डी में। तो ये देखिए दोस्तों, ये कार्बन और सेडिमेंट फ़िल्टर निकाल लिया मैंने। इसको दोस्तों मैं देखिए इसमें दोस्तों मैं अब दोस्तों पुराना एल्बो कोई भी यूज़ नहीं करना है हमें, क्योंकि दोस्तों नया फ़िल्टर डाल लें तो एल्बो भी नया ही लगाना चाहिए, क्योंकि लीकेज की प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्योंकि दोस्तों बाद में फिर एक से दो महीने बाद फिर लीकेज की प्रॉब्लम आ जाती है तो उसमें दिक्कत होती है। यहाँ से दोस्तों इन हो रहा है पानी, तो दोस्तों मैं पहले क्रूज सेडिमेंट फ़िल्टर में पानी को इन करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने इस तरीके से पाइप लगा दिया है, ये पानी इन लेट का पाइप आ रहा है अंदर से। इसके बाद दोस्तों मैं इसमें कार्बन फ़िल्टर सेट करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने अंदर फिट कर दिया है ये, और ये कार्बन फ़िल्टर का दोस्तों मैंने इसमें एल्बो लगाया है, इसको फिट करके और दोस्तों अंदर बिठा देता हूँ इसमें। इसके बाद बताता हूँ दोस्तों आपको क्या करना है। इसके बाद दोस्तों जो हमारा पानी जाएगा दोस्तों एस वी के इनलेट में पानी जाएगा। एस वी का पाइप दिखाता हूँ मैं आपको कहाँ से आ रहा है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये एस वी का पाइप है। ये देखिए ऊपर एस वी लगा हुआ है। यहाँ पे दोस्तों मैं इसमें एस फिट करूँगा, कार्बन फ़िल्टर के बाद फिट करने वाला हूँ इसको पाइप को। तो ये देखिए दोस्तों, कार्बन के बाद इसमें एस वी में चला गया पानी। ये देखिए, ये भी मैंने लगा दिया है। अब दोस्तों इसमें मेम्ब्रेन इंस्टॉल करना रह गया है। तो ये देखिए दोस्तों, ये तो प्योर पानी का हो गया, जो कि मिनरल कार्टेज के बाद दोस्तों टैंक में जा रहा है पानी। ये दोस्तों रिजेक्ट वाला पाइप है, बड़ा वाला, ये देखिए रिजेक्ट का है। और ये छोटा वाला दोस्तों आप देख सकते हैं कि पंप से निकला हुआ है पाइप। तो ये दोस्तों मेम्ब्रेन में इन करना है हमको, ये छोटा वाला पाइप मेम्ब्रेन में इन करना है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे पंप लगा हुआ है इसका, इस पाइप को मैं इन करता हूँ। तो दोस्तों मैं निकालता हूँ मेम्ब्रेन, हाँ मेम्ब्रेन को। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पे फिट कर दीजिए इसको। और पहले दोस्तों मैं इसमें पाइप लगा लेता हूँ। इसके बाद बताऊँगा दोस्तों आपको क्या करना है। इस तरीके से दोस्तों आप पाइप लगा के और उसके साथ में एल्बो का लॉक लगा देना है, जिससे कि दोस्तों लीकेज की प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब ये देखिए दोस्तों, ये जो बड़ा वाला पाइप है जो नीचे दिख रहा है आपको, ये दोस्तों हमारा रिजेक्ट वाला पाइप है जो कि पीछे से आ रखा है आरओ में। तो ये देखिए दोस्तों, ये मेम्ब्रेन का साइड वाला जो है दोस्तों ये रिजेक्ट है, और ये दोस्तों बीच वाला जो पॉइंट रहता है वो इन रहता है। तो ये देखिए दोस्तों, मैं एफ आर भी चेंज कर देता हूँ इसका, क्योंकि पुराना एफ आर हमें यूज़ नहीं करना है, क्योंकि नया मेम्ब्रेन भी दोस्तों उससे ख़राब हो जाता है जल्दी। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने एफ आर का भी कनेक्शन कर दिया है और आर ओ को दोस्तों मैं अब ऑन करता हूँ। तो दोस्तों वेट करता हूँ उसके लिए पाँच मिनट का, क्योंकि पानी आने में दोस्तों टाइम लगता है थोड़ा। तो ये देखिए दोस्तों पानी आने लगेगा।
क्योंकि दोस्तों यहाँ पे टीडीएस भी काफ़ी ज़्यादा है दोस्तों, 2000 टीडीएस है, इसलिए दोस्तों थोड़ा टाइम लगता है। ये देखिए दोस्तों पानी आ गया है। फ्लो भी दोस्तों थोड़ा कम आता है, जब टीडीएस ज़्यादा होता है तो मेम्ब्रेन भी कम फ्लो देती है। ये देखिए काफ़ी अच्छा फ्लो आ रहा है। तो दोस्तों मैं इसको फिट कर देता हूँ। और आपको दोस्तों अगर ये वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो दोस्तों एक वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर आप पहली बार आए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये देखिए दोस्तों परमिस परमिट वाटर का जो टीडीएस आ रहा है दोस्तों 122 पीपीएम आ रहा है, काफ़ी अच्छा टीडीएस है। और दोस्तों फ्लो भी देख सकते हो आप। दोस्तों थोड़ा पंप का भी प्रेशर कम आ रहा है, चल जाएगा अभी काफ़ी टाइम तक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फ्लो भी अभी ठीक ठाक आ रहा है और टीडीएस भी दोस्तों आप देख सकते हो 122 टीडीएस आ रहा है। मिलता हूँ दोस्तों किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।